ओम शांति। मेरा नाम B.K. Shivani है और मैं ज्ञान में पाँच साल से हूँ। मैं हिमायत नगर सेंटर B.K. Anjali दीदी की पालना में हूँ, हैदराबाद से। और मैं यहाँ आप आप सबसे एक छोटा सा अपना अनुभव शेयर करना चाहती हूँ। मैं जब ज्ञान में नई नई आई थी, मेरे माताजी भी चलते थे, उन्हीं के द्वारा मुझे बाबा का परिचय मिला। जब मैं नई नई थी तो मुझे एक छोटी सी डिजीज़ हो गई थी, डिप्थीरिया करके। उसके इनिशियल स्टेज में मैं थी और मुझे लगभग एक हफ्ते तक बहुत तेज़ बुखार आया था, बहुत तेज़, 104 105 के नीचे उतरता ही नहीं था पूरे दिन में। और फुल बॉडी पे रैशेस एंड बहुत थ्रोट में जैसे कि टॉन्सिल्स होते उसके ऊपर एक वाइट कलर का वैक्स जैसे हो गया था। तो बहुत सफ़र कर रही थी मैं। बहुत सारे डॉक्टर्स, बेस्ट हैदराबाद के बहुत बेस्ट ENTs doctors को बताया। सभी ने एक ही बात बोली कि आप टैबलेट लीजिए, शाम तक ठीक होगा तो ठीक है, वरना एक हॉस्पिटल का नाम बोला जहाँ पे मुझे कंपलसरी एडमिट होना पड़ेगा। तो फोर फाइव डेज़ तक तो वेट किया वेट किया, फिर फाइनली एक डॉक्टर के पास गए और उन्होंने भी, वो बहुत बेस्ट डॉक्टर है हैदराबाद के ENT, और उन्होंने भी यही जवाब दिया। तो आ, हम लोग गए, आ, बताया और उनसे पहले जो हॉस्पिटल का नाम सभी डॉक्टर्स ने दिया था वहाँ पे मुझे लेके गए एडमिट होने के लिए। बट वो हॉस्पिटल ऐसे थी जहाँ पे आ, कुछ लोग पी के आते थे और कि, कोई खून से लथपथ आते थे। तो मैं बहुत डर गई थी, आ, बहुत डर लगा और मुझे लगा नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे यहाँ एडमिट तो नहीं होना है करके। तो फिर भी ट्राई किया और एक और ENT doctor मिला और उन्होंने भी यही बात कही कि मैं आज तो आपको दवाई लिख के दे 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 देता हूँ, आप कल तक का वेट कीजिए, अगर मेरी दवाई से भी ठीक नहीं हुआ तो आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो आ, मैं उसी रात में आ, अपने मम्मी के रूम में सो रही थी और मम्मी को ज्ञान अमृत पढ़ने का बहुत है, तो उनके बेड पे ज्ञान अमृत थी, तो मैंने ज्ञान अमृत खोला और बाबा ने पता नहीं उसी पेज पे खुलवाया जिसमें एक बहन का अनुभव था और उन्होंने भी यही लिखा कि मेरे गले की प्रॉब्लम थी बट मैंने अमृत वेला किया और बाबा ने इतनी शक्ति दी कि अब मैं ठीक हूँ। तो तब मुझे अमृत वेले का महत्व या ज्ञान की इतनी क्लैरिटी नहीं थी, तो मैंने बस उतना ही आर्टिकल पढ़ के बंद कर दिया।
तो नेक्स्ट दिन सुबह चार बजे ऑटोमेटिकली आँख खुली, बाबा ने उठाया मुझे और बाबा की लाइट थी। मैंने बस एक ही अमृत वेला करना उतना आता भी नहीं था, बस एक एक संकल्प किया, बाबा जो भी हो मुझे उस हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होना है, मैं ऐसे मरीज़ों के साथ मैं नहीं रह पाऊँगी और अपना इलाज कर पाऊँगी, मुझे बहुत डर लग रहा है, आप ही कुछ कीजिए। ऐसे संकल्प करके फिर मैं आ, सो गई वापस। तो ऐसा हुआ, बाबा जैसे कोई डॉक्टर कुछ नहीं कर सका, बाबा ने मेरा डॉक्टर बन के मेरा इलाज किया और इवनिंग तक मेरा थ्रोट जो वन वीक तक मैं सफ़र कर रही थी, इवनिंग तक ऑटोमेटिकली सारा जो वैक्स लगा हुआ था टॉन्सिल्स पे, जो डिप्थीरिया का फर्स्ट स्टेज कहते हैं, वो सारा आ, निकल गया और इवनिंग तक आ, बुखार भी कम होने लग गया and within two to three days मैं परफेक्टली फ़ाइन हो गई। तो डॉक्टर भी थोड़ा सरप्राइज था कि जो इतना वन वीक तक दवाई लेके भी नहीं हो पाया, वो in a day morning to evening तक ही क्लियर हो गया। तो उस समय मुझे बाबा पे बहुत निश्चय बैठ गया कि बाबा ने डॉक्टर बन के जो कोई डॉक्टर नहीं कर पाया, वो बाबा की शक्ति द्वारा मेरा थ्रोट क्लियर हो गया और मैं और ही निश्चय बुद्धि बन बाबा के ज्ञान में चल रही हूँ। Thank you. Om Shanti.